गुड मॉर्निंग बच्चों, सॉरी गुड इवनिंग बच्चों। This is Santosh, Santosh Srivastava, और मैं ये दूसरे सेट के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। ये मेरा जो SUBJECT VERB AGREEMENT पर एक्सरसाइज चल रही है उसका दूसरा सेट है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं एक्सरसाइज अपनी, और ये पहला क्वेश्चन जो आपके सामने आएगा वो आप देख सकते हैं। This is the first question. सीधे शुरू करते हैं बिना समय गवाए। और ये पहला क्वेश्चन है आपका, I paid a lot of money for the camera and expects it to work. I paid a lot of money for the camera, समझ रहे होंगे, मैंने कैमरे पे बहुत पैसा खर्च किया, एंड एक्सपेक्ट्स it, और मैं अपेक्षा करता हूं टू वर्क, ये ठीक से काम करे। क्या गलत है? देखिए सेंटेंस को और बताएं इसमें क्या एरर है। बोलिए। I paid, कोई गलती यहां पे, अ लॉट ऑफ मनी, शायद कोई गलती नहीं हो, फॉर द कैमरा यहां भी सही है, पे फॉर अदा करना, देना, एंड से दूसरी क्लास है, and expects it to work, इसमें देखें अगर कोई गलती हो। पहले पार्ट में कोई एरर है, I paid a lot of money सही है, फॉर द कैमरा ये भी सही है, एंड से दूसरी क्लास आपकी जुड़ जा रही है, ठीक है। एंड एक्सपेक्ट्स, चूंकि ये कोऑर्डिनेट क्लास आप जोड़ रहे हैं, इसका मतलब है कि SUBJECT आपका कॉमन होगा, यही SUBJECT होगा ना एंड के बाद, तभी तो इसे आपने हाइड किया। तो अगर आई आपका SUBJECT है तो क्या बताने की जरूरत है बच्चों आपको? देखें क्या लिखा है, expects, can it be possible, क्या ये संभव है? नहीं। क्या हम ये लिख सकते हैं क्या, आई गोज लिख सकते हैं, या we goes लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं। अगर ये सब नहीं लिख सकते हैं तो फिर ये कैसे लिख सकते हैं बच्चों? आई एक्सपेक्ट्स लिख सकते हैं? नहीं ना। इसका मतलब जब हमारा SUBJECT कॉमन है इस कंपाउंड सेंटेंस में तो उसकी जो दूसरी VERB है वो गलत है। ये क्या होनी चाहिए थी? ये होनी चाहिए थी I expect, ठीक है, नॉर्मल है, आना चाहिए आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन।
बोलें, मोर वाइडली पॉपुलर यानी ज्यादा लोकप्रिय, then किसके अपेक्षा, द हंटिंग ऑफ डियर यानी डियर की हंटिंग की अपेक्षा, आर फॉक्स या फॉक्स की हंटिंग की अपेक्षा, were the pursuit of the hare. इन दोनों की, यानी चाहे वो डियर की हंटिंग हो चाहे फॉक्स की हंटिंग हो, इनसे ज्यादा पॉपुलर था the pursuit of the hare, खरगोश का पीछा करना। क्या गलत है इसमें? बोले, सोचें, जितना सोचेंगे उतना आएगा। हमेशा मन में बनाए रखें, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। क्योंकि अगर आप ये सोचेंगे कोई चीज तुरंत आ जाएगा तो ये संभव नहीं है। बस कोशिश करें आप, लेकिन वो कोशिश का एक आधार होना चाहिए, एक कहते हैं ना वो बेस होना चाहिए आपका, यानी इसके पहले आप सेगमेंट्स पढ़े हो कि हाँ आपको ये आ रहा हो। देखिए आपका रियल SUBJECT क्या है, क्या रियल SUBJECT मोर वाइडली पॉपुलर हो सकता है क्या? नहीं। Then the hunting of deer, the hunting यानी SUBJECT यहां एक तरह से अगर इस क्लास में माने तो हमारा हंटिंग होगा, न कि डियर होगा। आर फॉक्स, फिर फॉक्स भी नहीं होगा, क्योंकि ये डियर आर फॉक्स का जो प्रीपोजिशन से पहले SUBJECT है वो है द हंटिंग। तो अगर द हंटिंग SUBJECT है तो ध्यान से देखें आपने हंटिंग के लिए क्या यूज किया है, वर। क्या आप ऐसे लिख सकते हैं, द बॉय वर गोइंग लिख सकते हैं? नहीं। क्या आप ये ही लिख सकते हैं, ही वर गोइंग लिख सकते हैं? नहीं। क्या ये लिख सकते हैं? चलिए कुछ और लिख देता हूं मैं, ये लिख देता हूं, reading are a good habit लिख सकते हैं। तो अगर रीडिंग आर नहीं लगा सकते हैं बच्चों तो द हंटिंग के साथ आप वर कैसे लगा सकते हैं? सोचें तो वर के स्थान पे क्या लग जाएगा, वाज हो जाएगा। लेकिन मेन चीज ये नहीं बच्चों, मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि मेन चीज ये है कि आप SUBJECT को आइडेंटिफाई करना सीखें कि हम वो प्रेडिकेट, ये जो प्रेडिकेट आपका है वर से, ये जो प्रेडिकेट है आपका वर, ये है किसके लिए, ये आपको समझना होगा। ये किसके लिए था, उस डियर या फॉक्स की हंटिंग के लिए था। तो अगर हंटिंग के लिए था तो वर नहीं ले सकता है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका थर्ड क्वेश्चन आ गया।
Not one of the hundreds for striking workers were allowed to go near the factory. पहले अपनी सोच विकसित करें और देखें, मुझे बताएं क्या इसमें आप लेना चाहते हैं, खुद आप कौन सा आंसर चूज करना चाहते हैं। आपकी सोच मायने रखती है। सोचें, क्या not one of the hundreds में कोई गलती है? नहीं, वैसे मैं SUBJECT VERB AGREEMENT दे रहा हूं तो VERB से ही संबंधित गलती होगी, लेकिन फिर भी आप सोचें क्या not one of the hundreds में कोई गलती है? यानी सैकड़ों में से एक भी नहीं, ये तो सही है। फॉर स्ट्राइकिंग वर्कर्स, यानी जो स्ट्राइकिंग वर्कर्स थे उनमें सैकड़ों में से एक भी नहीं वर अलाउड, जिसको अनुमति मिली हो to go near the factory, कहां? फैक्ट्री के पास जाने के। किसको अनुमति नहीं मिली थी बच्चों? किसको अनुमति नहीं मिली थी? सैकड़ों में से not one, एक को भी नहीं। तो अगर एक को भी अनुमति नहीं मिली थी तो फिर वर अलाउड कैसे हो जाएगा? ये SUBJECT क्या है? हंड्रेड्स में से एक। कौन से हंड्रेड्स? फॉर स्ट्राइकिंग वर्कर्स, यानी उन स्ट्राइकिंग वर्कर्स में जो हंड्रेड्स की संख्या में थे उनमें से एक को भी, अब ये लें not one were allowed, ले सकते हैं क्या? Not one क्या हो जाएगा बच्चों? Not one was allowed हो जाएगा, यही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ आ गया आपके सामने। सम जेन्युइन इश्यूज, कुछ सही मुद्दे, अच्छे मुद्दे exist with the newly adopted system and needs to be examined seriously. यह जो जेन्युइन का अर्थ लिया गया है बच्चों, ये सॉरी जो इश्यूज का अर्थ लिया गया है वो यहां इस रूप में नहीं है, मुद्दों के रूप में नहीं है। इशू मीन्स क्या होती है? समस्या भी होती है, कठिनाई भी होती है। अगर आपको याद हो कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं, यानी कुछ तकनीकी कठिनाइयां हैं, तो सम इस जेन्युइन इश्यूज एग्जिस्ट, यानी कुछ सही जो कठिनाइयां हैं, यानी एक कह सकते हैं लेवल पे जो कठिनाइयां हैं एग्जिस्ट, वो विद्यमान हैं।
With the newly adopted system, ये तो सही है ना, सिस्टम NOUN है, एडॉप्टेड पास्ट पार्टिसिपल के रूप में ADJECTIVE है और ये न्यूली इसका एडवर्ब है, सही है। यानी कुछ मुद्दे हैं जो एग्जिस्ट करते हैं इस नए नए अपनाए हुए सिस्टम के साथ, व्यवस्था के साथ। And needs to be examine, और जरूरत है कि उन्हें एग्जामिन किया जाए सीरियसली। कैसे एग्जामिन किया जाए? सीरियसली, गंभीरतापूर्वक। एंड नीड्स, बच्चों यही ध्यान दीजिए ना, एंड नीड्स और जरूरत है। अगर एंड के बाद आपने दोबारा SUBJECT नहीं लिया है, इसका मतलब कि एंड के पहले का जो SUBJECT होगा वही यहां पे भी काम करेगा। तो पहले का SUBJECT क्या था आपका? सम जेन्युइन इश्यूज, यही था ना। इसकी एक VERB एग्जिस्ट थी और दूसरी VERB कहाँ है? नीड्स, है ना। तो फिर बताएं क्या नीड्स यहां सूटेबल होगा? सम जेन्युइन इश्यूज के लिए क्या आप ऐसा कर सकते हैं कि नीड्स लें? क्या आप ऐसे लिख सकते हैं बच्चों? सम टॉल बॉयज गोज लिख सकते हैं। अगर लिख सकते हैं तो ठीक है, यहां भी लिख सकते हैं आप, और अगर नहीं लिख सकते हैं तो आप फिर से ये वाक्य देखें, सम जेन्युइन इश्यूज एग्जिस्ट लिख सकते हैं, लिख सकते हैं नहीं। अगर एग्जिस्ट नहीं लिख सकते हैं तो फिर नीड्स लिख सकते हैं, नहीं, क्योंकि इश्यूज प्लूरल है, और अगर इश्यूज प्लूरल है तो फिर नीड्स कैसे होगा? इसलिए यहां नीड्स न होकर के क्या हो जाएगा? नीड हो जाएगा, क्योंकि इसका SUBJECT क्या है? ये इश्यूज। तो अगर ये इश्यूज प्लूरल है तो नीड में आप एस कैसे जोड़ सकते हैं बच्चों? नहीं जोड़ सकते हैं, क्योंकि ये आपका क्या है? प्लूरल SUBJECT है। और अगर प्लूरल SUBJECT है तो VERB भी क्या होगी आपकी? प्लूरल होगी। और अगर प्लूरल VERB होगी तो क्या नीड्स प्लूरल है? नहीं है, इसलिए इसको क्या बना लें आप? नीड बना लें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप, ये तो तुरंत आना चाहिए बच्चों, तुरंत। Each person hold it in trust from God to promote the good of mankind. हर व्यक्ति इसे मानता है इन ट्रस्ट फ्रॉम गॉड कि उसे ईश्वर से एक ट्रस्ट मिलेगा, to promote the good of mankind, कि वो मानवता के लिए भलाई को क्या करेगा? प्रमोट करेगा। क्या गलत है बच्चे? तो तुरंत आना चाहिए। देखें, कभी भी अगर ईच हो, एवरी हो, ईदर हो और नीदर हो, इनके बाद कुछ चीजें तय कर ले बच्चों। इनके बाद आप अगर तुरंत इनके बाद आप लेते हैं तो आपका जो NOUN होगा वो हमेशा क्या होगा, सिंगुलर होगा। और अगर इनके तुरंत बाद आप NOUN लेते हैं तो आपकी जो VERB होगी वो भी क्या होगी, सिंगुलर VERB होगी। इसमें कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए। हाँ, कुछ ऐसी स्थितियां होती हैं जहां टीचर्स हमको नहीं बताते हैं, वो ये हैं, ध्यान रखिएगा, मैंने पढ़ाया है SUBJECT VERB AGREEMENT में कि आप पहले ये गलती ना करिएगा कभी, ईच टेन बॉयज are, ये गलती ना करिएगा। ईच के साथ आप प्लूरल न्यूमरल ना लीजिएगा, और जब प्लूरल न्यूमरल नहीं लेंगे तो बॉयज भी नहीं आएगा और आर भी नहीं आएगा, ये सब गलत हो जाएगा, ये भी, ये भी और ये भी। तो फिर आपके पास ऑप्शन है कि इस ईच के स्थान पे क्या ले लें आप, ये ले लें, एवरी टेन बॉयज आर गोइंग, अब ये सही हो जाएगा। यानी अगर आपको एवरी के बाद प्लूरल न्यूमरल रखना हो तो आप रख सकते हैं, ईच के बाद कभी नहीं रखेगा। और जब प्लूरल रखेंगे ना तो फिर NOUN क्या हो जाएगा, प्लूरल हो जाएगा, तो VERB भी क्या हो जाएगी आपकी, प्लूरल। ये स्थिति है। लेकिन अगर ये स्थिति न हो करके, जो मैंने पहले कहा कि अगर आप इनके तुरंत बाद ऐसे लेते हैं एवरी बॉयज, कभी नहीं आएगा बच्चों। इस एवरी ईच ईदर नीदर के बाद हमेशा क्या आएगा, सिंगुलर ही आएगा, इसलिए VERB भी क्या आएगी, सिंगुलर आएगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ईच के बाद NOUN तो आपका क्लियर है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये सही है आपका। और अगर ये NOUN आपका सिंगुलर है तो VERB भी क्या होगी, सिंगुलर होगी। क्या है ऐसा? है नहीं है ना, तो यहां होल्ड के बजाय क्या हो जाएगा आपका, होल्ड्स हो जाएगा। सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखें, a hot and a cold spring was found near each other, यानी हॉट भी और कोल्ड भी, ये दोनों प्रकार के स्प्रिंग जो थी ये एक दूसरे के आसपास पाई गई। कैसे हो सकता है? देखें आप अपनी सोच विकसित करें बच्चों, बोलें आप, क्या ऐसा हो सकता है? सोचें।
बच्चों बहुत मुसीबतें होती हैं, जिस समय रिकॉर्डिंग चल रही होती है, सब कुछ चल रहा होता है, उसी समय अगर किसी कॉल वगैरह है तो उसे काटना पड़ता है या रिसीव नहीं कर सकते हैं, और सामने वाला बंदा सोचता है कि हाँ जानबूझ के ऐसा करें, जबकि मेरी मजबूरी इस समय सोचे मैं कैसे कर सकता हूँ ऐसा। और ये दिन भर चलता रहता है, तो बहुत बार बहुत सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं। इस समय फेसबुक वगैरह सब कुछ मैंने छोड़ा हुआ है सिर्फ इसके लिए कि मैं कुछ बेहतर कर सकूं, आपके लिए बेहतर कर सकूं। कुछ पाने के लिए बच्चों बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ता है, हमें भी और आपको भी करना होगा हर हाल में। अगर आप सोचेंगे सारी सहूलियतें आपकी पूरी होती रहें और आप अपने लक्ष्य को भी प्राप्त कर लें तो नहीं पा सकते हैं। You will have to make sacrifices to achieve your success. अगर आपको सफलता पानी है तो आपको बलिदान त्याग करना ही पड़ेगा आपको। चलिए बच्चों देखें, आपको एक चीज समझ में आ रहा होगा, अगर आप ए हॉट ले रहे हैं, अ हॉट और अ हॉट एंड कोल्ड ले रहे हैं, तो ये दोनों क्या माने जाएंगे? आप समझ सकते हैं, ये दोनों सिंगुलर माने जाएंगे, माने जाएंगे। लेकिन अगर आप अ हॉट ले रहे हैं एंड और फिर से आर्टिकल ले रहे हैं अ कोल्ड, यानी वो स्प्रिंग दो प्रकार की हो गई। अगर दो प्रकार की हो गई तो फिर हर हाल में प्लूरल होगी वो, और अगर प्लूरल होगी तो फिर वाज कैसे हो सकता है? नहीं होगा ना, समझ सकते हैं ना आप। तो फिर यहां पे जब आपने देखा हॉट से भी पहले ए है और कोल्ड से भी पहले ए है, इसका मतलब यहां वाज नहीं, क्या हो जाएगा यहां पे वर हो जाएगा। आपने ये एग्जाम्पल किया होगा बच्चों, a black and white goat, है ना। ये आपका जब भी होगा क्या होगा, ये सिंगुलर होगा। क्यों? क्योंकि मैंने ब्लैक के पहले तो ए लिया लेकिन व्हाइट के पहले मैंने ए नहीं लिया, यानी, यानी एक ही गोट है जो व्हाइट भी और ब्लैक भी है। लेकिन अगर इसके बजाय ये वाक्य मैं ऐसे लेता, a black and a white goat, क्या अब आप इसके साथ सिंगुलर ले सकते हैं? नहीं। अभी क्या माना जाएगा, प्लूरल के रूप में आएगा, प्लूरल सब्जेक्ट्स हो जाएंगे। और अगर ये प्लूरल होगा तो इसकी VERB भी क्या होगी, प्लूरल होगी। तो वैसे ही अगर आप ध्यान से देखें, आपने लिया a hot and cold spring, क्या ऐसा लिया आपने? अगर ऐसा होता तो आप यहां वा-, वाज को जस्टिफाई कर सकते थे, लेकिन आपके पास क्या है यहां अ, इसका मतलब ये हॉट स्प्रिंग अलग है और कोल्ड स्प्रिंग अलग है। जब दो स्प्रिंग हो गए तो फिर आप यहां पे वास कैसे ले सकते हैं, क्या लेना पड़ेगा आपको, वर। समझ गए होंगे इतने से आप। चले आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने सेवेंथ क्वेश्चन आ गया।
The cabinet ministers and the prime minister was at the airport to receive the foreign dignitary. यानी उस विदेशी प्रतिनिधि को, यानी डिग्नेटरी को, सम्मानित व्यक्ति को रिसीव करने के लिए कौन-कौन उपस्थित थे, इसी पर तय करेगा कि आपकी VERB सिंगुलर होगी या प्लूरल होगी। अगर VERB सिंगुलर होगी इसका मतलब SUBJECT आपका सिंगुलर रहे होंगे। देख लें, बोलें, कर लेंगे बच्चों, बहुत आसान। हमारे पास एंड से जुड़े दो SUBJECTS हैं ना, बहुत आसान होना चाहिए। द कैबिनेट मिनिस्टर्स और एंड से ही जुड़े हैं द प्राइम मिनिस्टर, दोनों एक तो है नहीं ना। कैबिनेट मिनिस्टर्स अलग हैं और उनका लीडर द प्राइम मिनिस्टर अलग हैं। तो अगर दो लोग हैं तो क्या कहने की जरूरत पड़नी चाहिए आपको कि आप वास लेंगे यहां पे? कभी नहीं। क्या हो जाएगा यहां पे? वर हो जाएगा, सही ना? कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए ऐसे वाक्यों में, कर सकते हैं आप। चलिए मैं इतनी प्रैक्टिस करा दूंगा ना, प्रैक्टिस करेंगे आप, आसान होगा आपके लिए। चलिए नेक्स्ट है the secretary and the principal of the college. समझ गए होंगे जो बच्चे जेन्युइन होंगे, अच्छे होंगे, तुरंत समझ गए होंगे आगे क्या होना चाहिए। The secretary and the principal of the college are attending the district development council meeting at the collectorate. ठीक है, बोले बच्चों क्या गलत है यहां पे, अपने से बताइए, आप कर सकते हैं, समझ गए होंगे। द सेक्रेटरी, सेक्रेटरी के पहले द है, द प्रिंसिपल यानी प्रिंसिपल के पहले भी दो द है। इसका मतलब क्या हो गया कि कॉलेज के जो सेक्रेटरी हैं वो अलग हैं और प्रिंसिपल अलग हैं। तो एक व्यक्ति ये हो गए और एक व्यक्ति ये हो गए, तो एक एक कितने हो गए? ना ना ग्यारह नहीं होंगे, एक एक, एक एक कितने होंगे बच्चों? एक एक दो हो जाए। अगर दो लोग हैं तो फिर क्या हो जाएगा? प्लूरल हो जाएगा। और अगर प्लूरल होगा तो आप देखिए ना, VERB ऑलरेडी आपको क्या दी गई है, प्लूरल दी गई है, कुछ भी नहीं करना है आपको। इसका मतलब ये वाक्य ऑलरेडी क्या है, सही है, नो एरर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। Patience as well as perseverance. Patience समझते होंगे, धैर्य, और परसेवरेंस सतत प्रयास, निरंतर प्रयास। जब आप परसेवर करते हैं तो आप परसेवरेंस कर रहे होते हैं, ठीक है। और एज वेल एज जानते हैं इसके मीन्स होता है के साथ साथ, के साथ साथ। और इसे पढ़ने का तरीका क्या होता है, जब भी विद का प्रयोग हो, ऐसे समझ लें बच्चों, जब भी विद का प्रयोग हो, एलांग विद का प्रयोग हो, टुगेदर विद का प्रयोग हो, लाइक का प्रयोग हो, एज वेल एज का प्रयोग हो, बिसाइड्स का प्रयोग हो, रेदर देन का प्रयोग हो, एंड नॉट का प्रयोग हो, इन कंपैरिजन टू का प्रयोग हो। इसके अलावा भी अगर आपको याद हो बच्चों, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, शायद जगह की वजह से देख लें, गवर्न बाई हो, लेड बाई हो, कंट्रोल्ड बाई हो, ऑर्गेनाइज्ड बाई है, ऑर्गेनाइज्ड बाई हो, और ये मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ और ये इंपॉर्टेंट है, अकंपनीड बाई हो। ये ऐसे शब्द हैं ना कि इनमें दो चीजें आप ध्यान रखें। पहला कि इनमें जो पहले वाला SUBJECT है इनसे उसी के अनुसार VERB चलेगी। जब भी अकंपनीड बाई हो, जब भी विद हो, जब भी एलांग विद हो, जब भी टुगेदर विद हो, जब भी लाइक हो, जब भी एज वेल एज हो, जब भी बिसाइड्स हो, जब भी एंड not हो, जब भी इन कंपैरिजन टू हो, जब भी रेदर देन हो, जब भी ऑर्गेनाइज्ड बाई हो, जब भी कंट्रोल्ड बाई हो, जब भी लेड बाई हो, जब भी गवर्न बाई हो, जब भी कॉल्ड बाई हो, ठीक है। ये ऐसे शब्द हैं, कॉम्बिनेशंस हैं कि इनके साथ हमेशा पहले वाले SUBJECT के अनुसार चलें। तो ये पहली चीज सीख लें आप, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि जैसे ही आपने ये एज वेल एज देखा तो आपको याद आ जाए कि आपको किसके अनुसार चलना है, पेशेंस के अनुसार, ठीक है। ये पहली चीज जो दिमाग में बना के रखें आप। लेकिन जो मैं कहना चाह रहा हूं वो कुछ और है, वो ये है कि इसे पढ़ें कैसे। इन शब्दों के साथ हमेशा बाद वाले को पहले पढ़ें, इसको पहले पढ़ेंगे तो आप देखिए ऐसे बोलेंगे, यानी सतत प्रयास के साथ साथ पेशेंस, धैर्य। अब इस धैर्य के अनुसार क्या आएगी आपकी, VERB आएगी। तो पढ़ना आसान हो जाएगा, समझना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो पेशेंस के साथ आर कैसे आएगा, क्या हो जाएगा बच्चों, आसान है ना, इज हो जाएगा, ठीक है। वो शब्द जो मैंने लिखे आप उसे जरूर फिर से देख लीजिएगा सारे, कि इन शब्दों के साथ हमेशा पहले वाले SUBJECT को प्रेफरेंस देते हैं, न कि बाद वाले, चाहे वो एज वेल एज हो, चाहे वो लाइक हो, चाहे वो विद हो, चाहे वो टुगेदर विद हो, चाहे वो एलांग विद हो, चाहे वो इन कंपैरिजन टू हो, चाहे वो बिसाइड्स हो, चाहे एंड not हो, चाहे गवर्न बाई हो, चाहे लेड बाई हो, चाहे कंट्रोल्ड बाई हो, चाहे कॉल्ड बाई हो, चाहे कंपनीड बाई हो, इन कंपैरिजन टू हो, रेदर देन हो, इन सब के साथ पहले वाले SUBJECT के अनुसार चलें आप, ठीक है। कर लेंगे अब आप बच्चों, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी है। तो इसका मतलब यहां पे आर के बजाय क्या हो जाएगा आपके पास, इज हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कोई दिक्कत हो देख लें, पहले सेंटेंस को देख लें और फिर हम आगे बढ़ते हैं। कर लेंगे बच्चों आप, कोई दिक्कत नहीं आपको होनी चाहिए। तो बच्चों समझ में आया आपको कुछ कि किस तरीके से आपको ये मैनेज करना था? क्वेश्चन था आपका, the NCC commandant along with his cadets are going to Delhi to participate in the Republic Day parade. यानी जो एनसीसी के कमांडेंट हैं along with his cadets, अपने कैडेट्स के साथ दिल्ली जा रहे हैं to participate in the Republic Day parade, in Republic Day parade में पार्टिसिपेट करने के लिए, हिस्सा करने के लिए। बिल्कुल आसान है बच्चों, कर लेंगे आप। देखिए जैसे ही आपने ये देखा कि आपको एलांग विद दिया गया है ना, ये है एलांग विद। जैसे एलांग विद आया तो आप क्या सर्टिन कर लें आप कि आपको किसके अनुसार चलना है, ये द एनसीसी कमांडेंट के अनुसार। अब द एनसीसी कमांडेंट के अनुसार दो चीज आपको एरर्स में दी जा सकती हैं। एक क्या दी जा सकती है, VERB, और अगर PRONOUN का सेक्शन से वो देना चाहें तो आपको PRONOUN की एरर दी जा सकती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या एनसीसी कमांडेंट के अनुसार हमारी VERB है। The NCC commandant along with his cadet, ये his cadets से अब आपका कोई मतलब नहीं है ना। आर, ये आर किसके लिए होना चाहिए, कमांडेंट के लिए, एनसीसी कमांडेंट के लिए, इनके लिए। तो क्या है ऐसा क्या, एनसीसी कमांडेंट तो एक ही है ना वो, तो फिर आर के बजाय यहाँ क्या लेना पड़ेगा आपको, ये सिंपल है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, इज हो जाएगा, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो जब भी अलोंग विद, टुगेदर विद वगैरह हो, आप याद कर लें जो मैंने पीछे दिया क्वेश्चन में, आपने याद कर लें SUBJECT VERB AGREEMENT का जब मैं चैप्टर पढ़ा रहा था कॉन्सेप्ट पूरा, वहां भी आप पूरा देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन आ गया आपका, आई विद, है ना, जैसे विद देखा आपने, आपके चेहरे पे एक चमक आनी चाहिए, आंखों में एक खुशी होनी चाहिए, दिल में एक तमन्ना होनी चाहिए, क्या कि अब मैं कर सकता हूं कि हमारा जो VERB है वो my family के अनुसार तो नहीं आएगा, नहीं आएगा ना, क्योंकि आई विद my family है। तो पढ़ने का तरीका ऐसे ही हो, मेरे परिवार के साथ मैं, तो फिर मैं के अनुसार, आई के अनुसार क्या आ जाएगी आपकी, VERB आ जाएगी आपकी। तो आई विद my family, और अभी देखिए VERB नहीं आई है, अभी ये ADJECTIVE क्लास आ गई आपकी, विच कंसिस्ट। ये सही है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं। क्यों? क्योंकि विच आपका my family का रिलेटिव PRONOUN है, तो my family का रिलेटिव PRONOUN हो तो विच क्या हुआ आपका, सिंगुलर SUBJECT हुआ, तो सिंगुलर SUBJECT के साथ कंसिस्ट सही है।
Which consist of my wife and two children, यानी मैं और मेरा परिवार। कौन सा परिवार? Which consist of my wife and two children, जिसमें कौन शामिल है? मेरी पत्नी है और मेरे दो बच्चे हैं, ठीक है। तो रिसाइड्स, अब आपकी VERB आई, रिसाइड समझते हैं ना बच्चों, ये रिसाइड है, ये रेजिडेंट है, ये रेजिडेंस है और ये रेजिडेंस है। रिसाइड मीन्स क्या होता है? निवास करना। तो रेजिडेंट वहां का निवासी, रेजिडेंस निवास, तो रेजिडेंशियल आवासीय, यही होता है ना। तो रिसाइड्स यहां VERB हो गई आपकी। अब ये VERB है किसके लिए? मैं, मतलब मेरा परिवार और मैं। तो विद है यहां पे ना, देखें जैसे ही आपने विद देखा तुरंत समझ जाएं कि हमको पहले वाले के अनुसार चलना है। तो अगर पहले वाले के अनुसार चलना है तो पहला SUBJECT क्या है हमारा? आई। तो आई के साथ रिसाइड्स कैसे आएगा? एस जोड़ सकते हैं क्या आप? क्या आप लिखेंगे फिर से आई गोज? नहीं लिखेंगे ना, तो फिर आई के साथ रिसाइड्स कैसे होगा? एस हट जाएगा बच्चों, सही ना? क्या हो जाएगा आपके पास? रिसाइड हो जाएगा। रिसाइड मीन्स निवास करना, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन आ गया आपका। Either you or your friend has stolen my wrist watch. Either you या तो तुमने, आर योर फ्रेंड या तुम्हारे मित्र ने, has stolen my wrist watch. क्या गलत है यहां पे बोले? यू यहां पे है, यू के साथ हैज होगा या योर फ्रेंड के साथ हैज होगा, ये डिपेंड करेगा कि क्या आपको ये रूल याद है। Either dot dot or, neither dot dot nor और नॉट ओनली बट आल्सो। क्या याद है आपको इन तीनों के रूल्स? याद है तो आप तुरंत कर लिए होंगे। क्या लिया आपने? हैज को क्या बनाया आपने? हैज को हैव बना लिया, बना लिया क्या? अगर बना लिया तो उलट दीजिए, रिवर्स गियर में आ जाइए, क्योंकि होगा नहीं आपका। क्योंकि either dot dot or, neither dot dot nor और नॉट ओनली बट आल्सो, ये जो कंस्ट्रक्शंस होते हैं आपके कंजंक्शंस के, इनमें आपको क्या लेना होता है? पास वाले, यानी पास वाले आप SUBJECT के अनुसार VERB लेंगे।
तो पास वाली हैज किसके पास है बच्चों? हैज योर फ्रेंड के पास है। तो अगर योर फ्रेंड के पास है तो फिर यहाँ हैज सही है आपका, कोई एरर नहीं है। हैव की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी आपको। यानी अगर ध्यान से देखेंगे तो इस वाक्य में आपके कोई एरर नहीं, वाक्य क्या है आपका, सही है। Either you are your friend, जैसे आपने देखा ईदर डॉट डॉट आर का कॉम्बिनेशन है तो हमको बाद वाले यानी पास वाले के अनुसार लेना है, तो योर फ्रेंड के अनुसार क्या आएगा, हैज ही तो आएगा, और हैज के साथ VERB की थर्ड फॉर्म है, कोई एरर नहीं, सही है आपका। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्टींथ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। I am sure that neither the house nor its contents is for sale. आना चाहिए बच्चों आपको, तुरंत आना चाहिए। यहां जो कंस्ट्रक्शन आपका है वो समझ रहे होंगे आप, नीदर डॉट डॉट नार का है, तो याद हो गया आपको ना, कभी भी नीदर डॉट डॉट नार हो, कभी भी ईदर डॉट डॉट आर हो, या कभी नॉट ओनली बड़ा, सब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यानी आपको किसके अनुसार चलना, ये तो क्लास सही है आपकी ना, I am sure that, that के बाद आपकी क्लास जो है वो आपकी नीदर डॉट डॉट नार से है। यहां देखिए नीदर है और यहां नॉर है, तो किसके अनुसार चलेंगे आप, इट्स कंटेंट्स। कंटेंट्स बच्चों, कंटेंट्स क्या है, प्लूरल है, कंटेंट्स प्लूरल है। अगर कंटेंट्स प्लूरल है तो इज सिंगुलर कैसे ले सकते हैं आप, यानी यहां इज नहीं, क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन किसी बच्चे को नहीं होना चाहिए, आसान है आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये फोर्टीन्थ क्वेश्चन आ गया आपके सामने। Not the teacher but his students have been regular in the class. बोले बच्चों क्या गलत है, बोले बोले, आप बोलते नहीं, ज़्यादातर बच्चे केवल देखते हैं क्वेश्चंस को, नहीं समझ में आता है, चुप रहते हैं, शेयर नहीं करते हैं बच्चों। मैं भी बचपन में शेयर नहीं करना चाहता था, लेकिन अभी समझ में आता है कि जो अपनी फीलिंग्स हों, भावनाएं हों, उन्हें शेयर करना चाहिए, कहना चाहिए। अच्छी भावनाएं होंगी तो लोगों को अच्छी लगेंगी, और अगर गलत होंगी तो लोग हमें बताएंगे कि हाँ ये गलत है, उससे हमको सबक मिलेगा, अनुभव होगा। आपको बताया गया था कि जो नेगेटिव के साथ SUBJECT होता है वो मायने नहीं रखता है, पॉजिटिव के साथ SUBJECT मायने रखता है। तो ये बट के साथ हिज स्टूडेंट्स है, और अगर ये हिज स्टूडेंट्स है तो आपको VERB इसी के अनुसार लेनी होगी ना, और अगर इसी के अनुसार लेनी होगी तो क्या नहीं ली गई है, हैव बीन तो है, have been regular in the class, यानी यहां पर भी आपके पास क्या है, नो एरर है आपका। ठीक है, चलिए SUBJECT VERB AGREEMENT में ये मैंने पढ़ाया था आपको, वहां देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने घटना चक्र का जो किताब लिया हुआ था प्रैक्टिस शीट का, तो उसमें जो पहला ही क्वेश्चन था उनका वो इसी पर था। क्या गलत है बच्चों, याद आ रहा है? मैनी ए, मैनी ए के साथ हमेशा ये स्ट्रक्चर आपको याद होगा ना, many a plus singular subject plus singular verb, ठीक है। मैनी ए के साथ आप इस रूल को न तोड़ें। तो मैनी ए स्टूडेंट, ये तो सही ना, सिंगुलर, लेकिन क्या यहाँ पे सही है क्या? नहीं ना, क्या हो जाएगा यहाँ पे? इज हो जाएगा। तो अगर many a student is frustrated, यानी बहुत सारे विद्यार्थी जो हैं फ्रस्ट्रेटेड हैं, निराश हैं because of unemployment, किसके कारण? बेरोजगार के कारण, बेरोजगारी के कारण। अगर आप लोग सर आप बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं तो स्टूडेंट लिखा है, लेकिन ध्यान रखिए बच्चों ये मेनी प्लस प्लूरल, लेकिन मेनी ए प्लस सिंगुलर, और दोनों का अर्थ एक ही होगा, उसमें कोई फर्क नहीं आएगा, ठीक है, क्लियर है। आप ध्यान रखिए कि एक चीज अगर आपके मन में आए जो अक्सर बच्चों के आता है कि अगर आप चाहें कि ए हटा दें और यहां एस जोड़ दें और आर सही कर लें, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, गलत माना जाएगा। इसलिए मेनी ए के अनुसार NOUN और VERB को चूज करिएगा, न कि VERB के अनुसार NOUN चूज करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिक्सटींथ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। Neither of the teams, neither of के बाद देखिए कभी भी ईदर ऑफ हो, नीदर ऑफ हो, एनी ऑफ हो, नन ऑफ हो, वन ऑफ हो, मोस्ट ऑफ हो, सम ऑफ हो, प्लेंटी ऑफ हो, सेवरल ऑफ हो, मेनी ऑफ हो और फ्यू ऑफ हो, और भी और गुड मैनी वगैरह जब भी हो और इनके बाद आप काउंटेबल NOUN ले रहे हो, क्या ले रहे हो? काउंटेबल, तो ध्यान रखें वो काउंटेबल हमेशा पीसीएन रहेगा, मींस प्लूरल काउंटेबल NOUN होगा, न कि सिंगुलर होगा, ठीक है। तो नीदर ऑफ के बाद देखिए प्लूरल है ना, द टीम्स, सही है, तो neither of the teams are, लेकिन नीदर ऑफ, ईदर ऑफ और ईच ऑफ और एवरी वन ऑफ, कौन कौन से बच्चों? ये चारों जो आपने लिया, कौन कौन से? नीदर ऑफ हो या ईदर ऑफ हो या ईच ऑफ हो या एवरी वन ऑफ हो, इनके साथ हो सकता है आपका प्लूरल काउंटेबल NOUN, यानी प्लूरल काउंटेबल NOUN आप ले रहे हो, हो सकता है क्या होगा, लेकिन जो VERB होगी वो क्या होगी आपकी, सिंगुलर VERB होगी। क्या होगी बच्चों, सिंगुलर VERB है। ऐसा क्या, नीदर ऑफ के साथ पहली शर्त आपकी कंप्लीट हो रही है ना, फुलफिल्ड हो रही पहली शर्त आपकी the teams, लेकिन दूसरी शर्त आपकी पूरी नहीं हो रही है, ये सिंगुलर होना चाहिए, तो यहाँ क्या होना चाहिए, इज होना चाहिए। नीदर ऑफ मीन्स दोनों में से एक भी नहीं, तो नीदर ऑफ द टीम्स यानी उन दोनों टीमों में से एक भी इज सेंसिबल इनफ, इतनी बुद्धिमान नहीं है टू do this task कि वो इस कार्य को कर सके। ठीक है, तो वहाँ आर के बजाय इज हो जाएगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन आ गया हमारे पास। The merchant counted the number of pearls, उसने उन पर्ल्स मोतियों की संख्या को क्या कर लिया, काउंटेड गिन लिया। टू मेक श्योर, ये सुनिश्चित करने के लिए दैट की none of them, none of them were. देखिए बच्चों, एक चीज आपको समझना होगा, आप जितनी भी किताबें पढ़ेंगे ना, तमाम तरीके के तर्क आपको इस पर दिए जाएँगे, तमाम तरीके के तर्क, कोई किताब कुछ कहेगी, कोई किताब कुछ कहेगी, लेकिन आप एक चीज ध्यान रखिए कि चाहे वो आपको नन ऑफ के बाद सिंगुलर दिखा रहे हैं, प्लूरल दिखा रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं, कुछ कहेंगे आप यहाँ, अ, प्लूरल ले लीजिए, प्लूरल VERB लीजिए, कुछ कहेंगे सिंगुलर VERB लीजिए, कुछ कहेंगे नन ऐसा है तो सिंगुलर लीजिए या प्लूरल लीजिए। लेकिन आपको जो याद रखना है वो क्या याद रखना है, कंपटीशन लेवल पे। कंपटीशन लेवल के साथ अगर नन ऑफ का प्रयोग है या एनी ऑफ का प्रयोग है या ईदर ऑफ का प्रयोग है या नीदर ऑफ का प्रयोग है या वन ऑफ का प्रयोग है, तो ये ध्यान रखें कि इनके साथ जो VERB होगी आपकी ट्रेडिशनल ग्रामर में, यानी कंपटीशन के ग्रामर में जो दिया जाएगा उसमें VERB आपको क्या लेनी होगी, सिंगुलर लेनी होगी, यानी सिंगुलर VERB लेनी होगी, न कि प्लूरल। तो जैसे आपने नन ऑफ के बाद भले देम देखा, प्लूरल है ना, तो कुछ किताबें कहेंगी नन ऑफ के साथ प्लूरल NOUN या PRONOUN है तो आप VERB को प्लूरल रखें, बट ट्रेडिशनली आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, यानी कंपटीशन के लेवल पे आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो VERB के बजाय यहाँ क्या होना चाहिए, आपको वाज होना चाहिए। ठीक है, ये चीज दिमाग में बैठा लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे देखिए यहां भी ध्यान रखिए, एनी ऑफ दीज ब्रांचेस, देख लें सही तो है ये, do not require more than two employees, यानी इन ब्रांचेस में से एक भी ऐसी नहीं है जिसे दो एम्प्लॉइज से ज्यादा की आवश्यकता हो। सिंस, चूंकि they have been recently established, क्योंकि अभी हाल ही में उन्हें स्थापित किया गया है। ठीक है, क्या गलत है बच्चों, अब तो आना चाहिए आपको।
आना चाहिए कि नहीं? तो आना चाहिए ना, अभी मैंने पीछे लिखा था आपको क्या कि अगर एनी ऑफ है तो इसके बाद NOUN तो आपका प्लूरल रहेगा, है ना, प्लूरल NOUN, लेकिन VERB सिंगुलर हो जाएगी। तो यहां जा do not है, खींच के ले आइए और धर दीजिए क्या, डज not. This is नहीं, do not के स्थान पे क्या हो जाएगा, डज not. क्यों? क्योंकि ये किसके द्वारा चलेगा, एनी के द्वारा, और ट्रेडिशनल ग्रामर में एनी के साथ क्या लेते हैं आप, सिंगुलर। तो यहां पे क्या हो जाएगा, डज not हो जाएगा, ठीक है। और ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन। देखें, मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स, अधिकतर जो, यानी उन पेशेंट्स में से जो अधिकतर हैं, हु वर डायग्नोज्ड, जिनको डायग्नोसिस किया गया, जिनका डायग्नोसिस किया गया था बिफोर 1996, कब, 1996 से पहले। 1996 से पहले जिन पेशेंट्स का डायग्नोस किया गया उनमें से जो अधिकतर हैं एज हैविंग एड्स, मतलब किस रूप में कि उन्हें एड्स है या नहीं, वो अधिकतर पेशेंट्स हैज ऑलरेडी डाइड, पहले ही क्या हो चुके हैं, मर चुके हैं। आप बताएं बच्चों क्या गलत है आप। Most of the patients who were diagnosed before 1996 as having AIDS has already died. बोले फटाफट जवाब दें, कर लेना चाहिए बच्चों। देखिए कैसे समझे आप। पहले देखिए मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स है ना, है यानी उन पेशेंट्स में से अधिकतर, नहीं अभी आपके पास VERB नहीं है। ये जो हु है ना ये रिलेटिव PRONOUN है, यानी ये आपकी रिलेटिव क्लास, ADJECTIVE क्लास बना रही है। तो हु वर, ये तो सही है ना, हु पेशेंट्स के अनुसार है तो हु के साथ वर आ गया, सही है। हु वर डायग्नोज्ड बिफोर 1996, ये सही है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको हम हटाते हैं, ये पोर्शन हट गया। हमारे पास अभी भी SUBJECT बचा हुआ है मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स, और इनकी VERB अभी बची हुई है यहां आकर के बच्चों हैज। ये एज हैविंग एड्स भी किसके साथ है, इसी के साथ। तो मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स की जो VERB आपकी है हैज, तो मोस्ट ऑफ के साथ अगर आपके पास, देखें बच्चों, मोस्ट ऑफ के साथ अगर अनकाउंटेबल NOUN है तो आपकी VERB क्या होगी, सिंगुलर होगी, ठीक है। लेकिन अगर मोस्ट ऑफ के साथ प्लूरल काउंटेबल NOUN है तो VERB क्या होगी आपकी, प्लूरल होगी। है क्या, मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स के लिए आपने क्या लिया, हैज। ये तो अन्याय है ना, क्योंकि अब यहां प्लूरल SUBJECT है, यानी SUBJECT आपका क्या है, प्लूरल है, और VERB आपने हैज के रूप में क्या लिया है, सिंगुलर है। ये तो अनमैच्ड वो है ना आपका पैरेलल, तो फिर यहां पे एसवी नहीं होगा, क्या हो जाएगा, प्लूरल VERB हो जाएगा, यानी हैज के स्थान पे क्या हो जाएगा, हैव हो जाएगा। ओके, और ये लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देख लें, कर लेना चाहिए आप। Every leaf and every flower proclaim, घोषित करते हैं द ग्लोरी ऑफ गॉड, ईश्वर के यश को, यानी वो ईश्वर का यश गान करते हैं। Every leaf and every flower. आया कुछ समझ में? बिल्कुल आसान है। आया क्या? एवरी इस अवस्था में कभी अगर एवरी के साथ आपने सिंगुलर काउंटेबल NOUN लिया है तो VERB भी क्या होगी आपकी? सिंगुलर होगी। है क्या प्रोक्लेम सिंगुलर है क्या? नहीं ना, क्या जुड़ जाएगा? एस, यानी क्या हो जाएगा आपका? प्रोक्लेम्स, यानी ये गलत है आपका, इसके स्थान पे ये हो जाएगा। Every leaf and every flower proclaims the glory of God, S जोड़ दीजिए तो एवरी लीफ और एवरी फ्लावर सही हो जाएगा। ध्यान रखिए मैं जो बता रहा हूं, किताबों, ज्यादातर किताबों से अलग, कुछ किताबों में आप पढ़ लेंगे, मैंने भी वहीं पढ़ा है कि एवरी की पोजीशन याद कर लें आप हमेशा। एवरी प्लस सिंगुलर NOUN अगर है, सिंगुलर काउंटेबल NOUN, तो फिर आपको VERB सिंगुलर रखनी है। एवरी एक ही अवस्था में प्लूरल आएगा यदि एवरी हो और प्लस कोई प्लूरल क्या हो आपके पास, न्यूमरल हो, जैसे 10, 20, 30, 3, 4, 5 ये हो, और फिर प्लूरल क्या हो आपके पास, NOUN हो, काउंटेबल NOUN, तब आपकी VERB क्या हो जाएगी, प्लूरल VERB हो जाएगी, जो पीछे मैंने समझाया था। जैसे ही आप लिखेंगे एवरी 20 स्टूडेंट्स, हर 20 विद्यार्थी, अब आपकी जो VERB होगी वो क्या हो जाएगी, प्लूरल होगी, प्लूरल होगी, प्लूरल। यही वो अवस्था है जब एवरी के साथ आप प्लूरल NOUN और प्लूरल VERB ले सकते हैं। बाकी जगह एवरी हमेशा, एवरी हुआ, इधर हुआ, नीदर हुआ, ये क्या लेते हैं, हमेशा सिंगुलर लेते हैं। ठीक है बच्चों, विश्वास है ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। ये दूसरा सेशन था मेरा SUBJECT VERB AGREEMENT का। कोई भी कमी हो बच्चों, ठीक है, बेधड़क, विदाउट एनी हेजिटेशन आप अपनी बात रखें और बताएँ कि सर यहाँ पे आप सुधार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं बच्चों। ये मैं अपनी लर्निंग पीरियड में हूँ ऑनलाइन क्लासेस में, जहाँ पे आप बहुत सारी वीडियोस देखते हैं, चैनल्स देखते हैं, तो आपके पास एक एक्सपीरियंस होता है कि हाँ यहाँ पे ये चीज़ बेहतर की जा सकती है, तो आप मेरे को सजेस्ट करें, मुझे अच्छा लगेगा, कतई नहीं लगेगा कि आप मेरे को बता रहे हैं। मैं सीखने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि आप जिस अवस्था में हैं आप भी सीखने के लिए तैयार रहें, और मैं इस अवस्था में जिसमें मैं पढ़ा रहा हूँ मैं भी सीखने के लिए तैयार हूँ। आप अपनी बात को रखें और जहाँ अच्छा हो वहाँ एनकरेज भी करें कि हाँ सर ये पोर्शन आपका क्या है, अच्छा है, जिसे मैं और बेहतर बना सकता हूँ। ठीक है, आज से ही आपका चल रहा होगा, 5 बजे से आपने ज्वाइन किया होगा बच्चों ने, This is sir की क्लास बेसिक्स ऑफ MATHS के नाम से आपके चले, जिसमें आज टाइम एंड वर्क PART 1 आपको 5 बजे दिया गया था, पढ़ाया गया था। ये क्लासेस भी आप ज्वाइन करें धीरे धीरे, जो बच्चे मॉडरेट लेवल पे हों, किसी भी लेवल पे, शुरू से जो बच्चे LEKHPALI के UPSI ऐसा कोई भी ONE DAY EXAMS जिसमें आपको MATHS की आवश्यकता है, वो बच्चे जरूर पढ़ें। शुरू से चीज़ों को आप बना, बहुत सारे टीचर्स हैं, सबकी अपनी अपनी शैली है, इनकी भी अपनी शैली है। अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर इनकरेज करें ताकि उन्हें भी इनकरेजमेंट या मोटिवेशन हासिल हो। ठीक है, फिर मिलते हैं कल सुबह 9 बजे EDITORIAL के सेक्शन में, जिसमें मैं आपको अगला जो आपका सेशन रहेगा वो मैं आपको लेकर चलूंगा और हर बार मैं बेहतर करने की कोशिश करूंगा, तो अगली बार भी बेहतर ही आप मिलेगा। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट सेशन में आपके साथ, ठीक है। और जो बच्चे नए हों वो जरूर बताते जाएं, जो बच्चे बताते जाएं मीन्स सब्सक्राइब करते जाएं, और जो बच्चे पहले से जुड़े हैं वो लाइक कमेंट और शेयर करते जाएं, ठीक है। Thank you.